अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे तंदूरी स्वीट कॉर्न। बनाना बहुत आसान है और बहुत ही yummy बनकर तैयार होती है। आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो रेसिपी को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए तंदूरी स्वीट कॉर्न बना लेते हैं। तंदूरी स्वीट कॉर्न बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो फ्रेश कॉर्न को लिया है। कॉर्न को हम अब बॉईल कर लेंगे। बॉईल करने के लिए एक कढ़ाई में कॉर्न को डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक को डालकर 10 मिनट के लिए हम कॉर्न को ढककर बॉईल कर लेंगे। कॉर्न हमारे बॉईल हो जाए तब तक हम तंदूरी मसाला तैयार कर लेंगे।
पर मैंने चार टीस्पून योगर्ट को लिया है। अब हम बोल में डालेंगे आधा टीस्पून धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, क्वार्टर टीस्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, डेढ़ टीस्पून यहाँ पर मैं लाल मिर्च पाउडर को डाल लिया है, क्वार्टर टीस्पून चाट मसाला, स्वाद अनुसार नमक और एक लेमन जूस को हम बोल में डालेंगे।
यहाँ पर मैं मसालों में दो टीस्पून कुकिंग ऑयल और आधा टीस्पून अदरक लहसुन के पेस्ट को डाल लिया है। अब हम मसालों को चम्मच की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
हमारा तंदूरी कॉर्न मसाला तैयार है।
कॉर्न हमारे 10 मिनट से अच्छे से बॉईल हो गए हैं। अब इन्हें हम निकालेंगे। आप कॉर्न को प्रेशर कुकर में बॉईल करना चाहते हैं तो प्रेशर कुकर में कॉर्न को डालकर दो सीटी लगा लें। अब हम हमारे उबले हुए कॉर्न पर तंदूरी मसाले को एक ब्रश की मदद से इस तरह से लगा लेंगे। तंदूरी मसाले को मैंने दोनों कॉर्न पर लगा लिया है। कॉर्न को हम भूनने के लिए गैस स्टोव पर एक जाली को रख लेंगे। अब हम गैस स्टोव को ऑन करके जाली पर कॉर्न को हमारे इस तरह से रखकर घुमाते हुए भूनते जाएंगे। कॉर्न को भूनते वक्त हमें फटाफट घुमाना चाहिए, नहीं तो ये जलकर हमारे कॉर्न जो है काले हो जाएंगे, क्योंकि इस पर जो हमने मसाले लगाए हुए हैं इससे बहुत जल्दी हमारे कॉर्न काले हो जाएंगे। इस बात का एहतियात रख के अब हम हमारे कॉर्न पर ऑयल या घी से ग्रीस कर लेंगे। इस तरह से ग्रीस करने से हमारे कॉर्न में बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। जो तंदूर का फ्लेवर भी इसी से हमारे कॉर्न में आएगा। ऑयल को लगाने के बाद हम कॉर्न को और एक बार घुमा घुमा कर भून लेंगे। लीजिए, हमारा कॉर्न अब भून कर तैयार है और दूसरे वाला कॉर्न को भी हम ऐसे ही भून लेंगे।
कॉर्न हमारे भुन गए हैं। कॉर्न पर डालेंगे लेमन जूस को। थोड़े धनिए के पत्ते डालेंगे। चुटकी भर चाट मसाले को हमारे कॉर्न पर हम स्प्रिंकल कर लेंगे। और थोड़े चीज़ को हम ग्रेटर से कॉर्न पर ग्रेट कर लेंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल लें, नहीं तो स्किप कर लें। गरम कॉर्न पर चीज़ डालने से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है।
लीजिए, हमारा tasty yummy tandoori sweet corn बनकर तैयार है। मैं उम्मीद करती हूँ आज की मेरी रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई तो रेसिपी को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए।